हेलो दोस्तों, स्वागत है आप लोगों को Study syllabus में। देखिए दोस्तों, आज मैं आप लोगों के लिए बिहार बोर्ड क्लास ट्वेल्थ से संबंधित सभी VVI क्वेश्चन लेकर आया हूं। ठीक है दोस्तों, जो कि चैप्टर 2015 के द्वारा पूछा गया क्वेश्चन है, जो कि हर एक बार पूछा जाता है निश्चित रूप से। ठीक है, इसी टाइप का क्वेश्चन पूछा जाता है। ठीक है दोस्तों, तो अपने एग्जाम के लिए फटाफट तैयारी हो जाइए पढ़ने के लिए। ठीक है दोस्तों, चलिए एक बार में हम लोग याद करेंगे। देखिए दोस्तों, हमारा क्वेश्चन होगा, एक नंबर क्वेश्चन है, जब संतति की उत्पत्ति एकल जनन द्वारा होता है तब यह क्या कहलाता है? जब संतति की उत्पत्ति एकल जनन द्वारा होता है तब उसे क्या कहते हैं? अलैंगिक जनन, जिसमें सिर्फ एक भाग ले नर या मादा उसे अलैंगिक जनन कहते हैं, जिसमें दो भाग ले उसे लैंगिक जनन कहते हैं। चलिए दोस्तों, मुकुलन जनन किसमें होता है? मुकुलन जो है किसमें होता है? तो ईस्ट में होता है। ईस्ट जो है मुकुलन जनन को जनन से अपना अनु वंशज को रेडी करता है। ठीक है, उसके बाद अगला क्वेश्चन हो जाएगा हमारा तीन नंबर। क्या है हमारा क्वेश्चन कि मानव युग्मकों में गुणसूत्रों की कितनी संख्या होती है? तो संख्या कहे तो तैंतालीस और जोड़ा कहे तो तेईस, संख्या कहे तो छियालीस और जोड़ा कहे तो तेईस। ठीक है, हम लोग इस बात पर गौर करेंगे, अगर संख्या कहे तो छियालीस और कितनी जोड़ी होती है तब तेईस। ठीक है, अंडप्रजक है, अंडप्रजक इनमें से कौन अंडप्रजक है? तो इनमें से मुर्गी भी अंडप्रजक है, सांप भी अंडप्रजक है, मगरमच्छ भी अंडप्रजक है, इसलिए इसका आंसर हो जाएगा डी, इनमें से सभी सभी हो जाएगा। उसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा पाँच नंबर, द्विगुणित है, द्विगुणित है तो द्विगुणित क्या है? तो द्विगुणित युग्मक है, युग्मक में दो गुण होते हैं। ठीक है, एक स्वयं का गुण होते हैं, एक अनुवंशिक गुण होते हैं। ठीक है, युग्मज का। उसके बाद अगला क्वेश्चन कह रहा है कि किस फल में बीज चोल खाया जाता है? किस फल का बीज चोल खाया जाता है? तो लीची का भी बीज फल खाया जाता है, जायफल का बीज फल बीज चोल खाया जाता है, शरीफा का भी बीज चोल खाया जाता है। ठीक है, उसके बाद अगला क्वेश्चन हमारा क्या कर रहा है कि इको आर आई एंजाइम का स्रोत है, इको आर आई एंजाइम का स्रोत क्या होगा? तो E dot coli, E dot coli. ठीक है दोस्तों, उसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा नौ नंबर, ओ सॉरी आठ नंबर, एस ओ टू प्रदूषक का सूचक है, प्रदूषण का सूचक है, एस ओ टू प्रदूषण का सूचक है तो किसका? तो लाइकेन का। ठीक है, लाइकेन के प्रदूषक का सूचन है, सूचक है। ठीक है, प्रदूषण का सूचक है। टी लिम्फोसाइट उत्पन्न होता है, टी लिम्फोसाइट जो है कहाँ उत्पन्न होता है दोस्तों? टी लिम्फोसाइट यकृत से उत्पन्न होता है। ठीक है, कहाँ से उत्पन्न होता है? यकृत से होता है। उसके बाद अगला क्वेश्चन हो जाएगा हमारा दस नंबर, हमारा दस नंबर क्वेश्चन क्या है कि शहद का निर्माण कौन करती है? शहद का निर्माण कौन करती है? तो कार्यकर्ता मधुमक्खी करती है, ठीक है, कार्यकर्ता मधुमक्खी जो कि कार्य करती है, ठीक है। उसके बाद अगला क्वेश्चन है हमारा, वीर्य को किसमें हिमीकृत किया जाता है? वीर्य को किसमें हिमीकृत किया जाता है? तो वीर्य को किसमें हिमीकृत किया जाता है दोस्तों? तो तरल नाइट्रोजन में, ठीक है, तरल नाइट्रोजन में। उसके बाद अगला क्वेश्चन हो जाएगा, आप लोग देखे होंगे कि भैंसी का जो इलाज होता है, गाय का, जानवरों का इलाज, तो उसमें धुआं धुआं टाइप का निकलता है, उसमें से वीर्य पाइप रखा, पाइप में रखा रहता है, ठीक है, मानवकृत वीर्य, उसी को डाला जाता है गाय के फैलोपियन ट्यूब में, ताकि जो है उस, उसके द्वारा उसका संतान का उत्पत्ति हो। तो वो जो गैस टाइप का निकलता है उसी को क्या कहते हैं? नाइट्रोजन, तरल नाइट्रोजन, ठीक है। निम्नांकित में कौन सी बीमारी मुर्गियों में होती है? निम्नांकित में कौन सी बीमारी मुर्गियों में होती है? तो मुर्गी में रानीखेत नामक बीमारी होती है। कि कौन सी बीमारी होती है? रानीखेत नामक बीमारी होती है, ठीक है। और हैजा भी होती है, ठीक है, असमट भी होती है, ठीक है दोस्तों। आंसर के अनुसार इसमें हैजा दिया हुआ है तो हम लोग हैजा पढ़ेंगे, ठीक है। किसमें होती है? मुर्गियों में होती है कौन सी बीमारी? तो हैजा होती है, रानीखेत भी होती है और असमट भी होती है, ठीक है दोस्तों। उसके बाद अगला पर ध्यान देंगे हम लोग, प्रोटोप्लास्ट कल्चर का फ्यूजोन, फ्यूजोजेन क्या है? प्रोटोप्लास्ट कल्चर का फ्यूजोजेन क्या है? तो देखिए प्रोटोप्लास्ट का फ्यूजोजेन क्या है दोस्तों? तो पेग है, पी जी पेग, ठीक है। उसके बाद अगला क्वेश्चन होगा कि ऑन्कोलॉजी किसका अध्ययन है? ऑन्कोलॉजी किसका अध्ययन है? तो कैंसर का, ठीक है, ऑन्कोलॉजी कैंसर का अध्ययन है। उसके बाद अगला क्वेश्चन है कि इडली एवं डोसा का आटा किस सूक्ष्म जीव के प्रयोग से बनाया जाता है? इडली और डोसा का आटा जो है ईस्ट के, ईस्ट सूक्ष्म जीव के प्रयोग से बनाया जाता है, ठीक है। हम लोग जलेबी जो खाते हैं उसका जो मैदा साना जाता है वो भी ईस्ट के द्वारा, उसमें भी ईस्ट उत्पन्न होता है, तभी हम लोग को टेस्टी लगता है खाने में, समझे। तो उसमें भी ईस्ट होता है, पाव रोटी में भी ईस्ट होता है। चलिए देखिए अगला क्वेश्चन हो गया, टी आई प्लाज्मिड किस में पाया जाता है? टी आई प्लाज्मिड किस में पाया जाता है? तो एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमिफेंसिस में, ठीक है, एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमिफेंसियंस में, ठीक है। उसके बाद है एगारोज किससे प्राप्त किया जाता है? एगारोज किससे प्राप्त किया जाता है? एगारोज किससे प्राप्त किया जाता है दोस्तों? समुद्री घास से, ठीक है, समुद्री घास से। उसके बाद हमारा अगला क्वेश्चन हो जाएगा अठारह नंबर क्वेश्चन हो जाएगा हमारा कि यौन संचारित रोग है, यौन संचारित रोग कौन है इसमें से? तो याद रखिएगा gonorrhoea, syphilis, H I V, AIDS, ये सब जो है स्पिग्मोमाटा, ये सब जो है यौन संचारित रोग है, ठीक है। गोनोरिया जो है यौन संचारित रोग है, ठीक है। उसके बाद अनुवांशिक कूट में कितने कूट होते हैं? अनुवांशिक कूट में कितने कूट होते हैं? तो चौंसठ कूट होते हैं। अनुवांशिक कूट में कितने कूट होते हैं? चौंसठ कूट होते हैं। उसके बाद बीस नंबर क्वेश्चन है, वर्धांतता में रोगी नहीं पहचान पाता है, वर्धांतता में रोगी नहीं पहचान पाता है लाल तथा हरा रंग में अंतर को, ठीक है। उसके बाद है ओपेरन मॉडल प्रस्तावित किया जाता है, ओपेरन मॉडल प्रस्तावित किया जाता है, तो ओपेरन मॉडल प्रस्तावित किया गया था, सॉरी किया गया था, किसके द्वारा किया गया था? तो जैकब तथा मोनाड मोनाड के द्वारा किया गया था, ठीक है। उसके बाद अगला क्वेश्चन होगा कि एक किडनी है, एक किडनी है, तो एक किडनी है योजक कड़ी, ठीक है, योजक कड़ी है। उसके बाद अगला क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन कीटभक्षी पौधा है? निम्न में से कौन कीटभक्षी पौधा है? तो ड्रोसेरा एवं नेपेथिन्स, नेपेंथिस, ठीक है, नेपेंथिस। तो डोपोजेरा एवं नेपेंथिस जो है कौन सा है? कीटभक्षी पौधा है, ठीक है। उसके बाद हमारा आंसर जो होगा सी हो जाएगा, ए एवं बी दोनों। उसके बाद अगला क्वेश्चन हो जाएगा हमारा चौबीस नंबर, शुक्राणु जनन का नियंत्रण किसके द्वारा होता है? शुक्राणु जनन का नियंत्रण किसके द्वारा होता है? तो एच एल के द्वारा होता है, एल एच के द्वारा होता है, ठीक है, एल डॉट एच डॉट के द्वारा होता है। उसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मानव रुधिर एक वर्ग में किसमें उपस्थित होते हैं? एक वर्ग में उपस्थित होते हैं, उस वर्ग का नाम क्या है? मानव रुधिर जो है एक वर्ग में उपस्थित होते हैं, उसका नाम क्या है? तो एंटीबॉडी में अनुपस्थित होते हैं। रुधिर ए बी वर्ग में एंटीबॉडी उपस्थित होते हैं, ए बी वर्ग में जो है एंटीबॉडी उपस्थित होते हैं मानव रुधिर में, ठीक है। उसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा छब्बीस नंबर क्वेश्चन क्या कर रहा है? गोल्डन राइस में पाया जाता है, गोल्डन राइस में क्या पाया जाता है? तो विटामिन ए पाया जाता है, ठीक है, विटामिन ए पाया जाता है। मेंडल ने प्रस्तावित किया तो संलग्नता के नियम, ठीक है, नहीं संलग्नता का नहीं, मेंडल ने क्या चीज़ अनुवांशिक के नियम प्रस्तावित किया, संलग्नता के नियम नहीं किया है। आपको ऐसे क्वेश्चन आएगा कि इनमें से मेंडल किसका प्रस्तावित किसको प्रस्तावित नहीं किया तो हमारा आंसर हो जाएगा उसमें संलयनता के नियम को, लेकिन किसको किया तो अनुवंशिकता के नियम को, किसके द्वारा, तो मटर के बीज के द्वारा, ठीक है। तो देखिए मिट्टी को उपजाऊ बनाने में सहायक है कीटनाशक की, ईस्ट की, जैविक खाद की, इनमें से सभी। मिट्टी को उपजाऊ बनाने में कौन मदद करता है, तो जैविक खाद मदद करता है, ठीक है, जैविक खाद, इसलिए हमारा ऑप्शन जो है बी हो जाएगा सटीक आंसर, ठीक है दोस्तों। तो अब अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें, और हाँ अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिएगा। आप लोगों को इस इसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो है फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी के सभी objective का जो है चैनल अथी दे दिया गया है, आप लोग प्ले लिस्ट में भी जाकर देख सकते हैं, ठीक है। तो लिंक दे दिया गया है, आप लोग पूर्ण रूप से कई बार देखिएगा, ठीक है दोस्तों। इतना ही के साथ जय हिंद, जय भारत।